हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हाखिर वोपल आई गया हाखिर वोपल आई गया हाखिर वोपल आई गया इसका मुझे सालों से इंतिजार था अखिर तुम्हारे साथ मेरा संपर को ही गया आई एर भूब फॉन्हार, खुर, भुछॉ जुको भूब लुपो नुपो तुम्हारा नुपॉ ऑचिंगे और मीनो पुमन्हे जा रं सकते지 नुपो वार! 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 वालोएड को अने? अने बापर! कानो, कानो तो अबराने की जरूरत नहीं है वनोज तुमने ही हमसे शंपर किया था जिस पांग को अंजाम देने के लिए तुमने शालो इंतजार किया मैं उसी काम में उमहरी मदद करने के लिए तुम तक आया हूँ मगर हर काम के एक कीमत पुठी है उमहरा काम पूरा करने के लिए कीमत है मेरा एक काम जो तुम आसानी से पर सकते हो मन्जूरे तुम जो भी बोलोगे ना वो मैं कर दूंगा मन्जूरे मुझे मुझे बताओ क्या करना है जोदा साल पहले तुम्हारी मेहन कहां से काम हुए थे नहाँ तुम्हें पता है मैं तुम्हें क्यों लेके हूँ तुम बताओ क्योंकि शेहर की भीड में न ये खुला आसमान देखने का मौका नहीं मिलता यह इस जगह ये खुला आसमान और इसमें बिछी ये तारों की चादर चादनी में छिपी ये तारों की रात और उसे भी बहतर पता है क्या तुम्हारा साथ क्या बात है आज तुम्हारा मिज़स बड़ा शायराना हो रहा है यह क्या है वाव कितना खुबसूरत कितना कमाल है न लेकिन अर्जुन ये है क्या अर्जुन ये लेकिन जो भी ये अदबत है चलो ना चलके दिखते है नहीं जाने दो ना पता नहीं क्यों लेकिन मुझे डर लग रहा है यह मैं हूँ ना तुम्हारे साथ चलो अर्जुन इसे मौके न भार बर नहीं मिलते है ठीको जो चीज कभी ना देखे और देखने का मौका मिल रहा है और देर के लिए अँ सब छोड़ दें कमां ना एं विद्यू अर्जून. तुम्हारे साथ शलती इंघ। तो यहार अच्छा तुम इट दो में नोगारा दो दो अजया देखो नहीं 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 अरजून नहीं आखकली नहीं रुखना चाहती चलो में भी तुम्हारे साथ सुलती है चलो कौन हो तुम, क्या हो तुम नहा नहा भागो नहा प्लीज हेल्प प्लीज हेल्प कोई है अजूर ऐसा कुछ पहले कभी नहीं देखा किस समय मैं नियरा पूरी बॉड़ी चैल चुकी वो भी इतनी समय में ज़रा देखो आस्पास प्लीज शांत हो जाएए और हमें बताएए कि क्या हो आता यहां पे मैं और अर्जुन हम यहां कुछ पल अकेले बिताना चाहते थे कि तभी अजानक से हमें एक अजीब सी एक अजीब सी रोशनी दिखाई थी हम करीब पहुँचकर कुछ समझ पाते हैं क्या चानक से वो आगे बढ़ा और कौन था वो आपने देखा उसे मैंने ऐसे शक्र मेरे कभी नहीं देखी वो जो कोई भी था वो हमारे आप जैसा नहीं था वो बहुत डरावना था वो वो इंसान नहीं था इंसान नहीं था वो हम लोग भागने लगे कि तब ही उज पीछे से अरजुन के चीक सुनाई थी जब मैंने करीब जाए देखा था मेंने अरजुन नहीं तम आपे किसी कोगल तेखा भी नहीं नहाचा आपे कोई आग्ती कि अजीब से पैरों के निशान है ना ही किसी जैनवर के और ना ही किसी इंसान के तुम यह पैरों के निशान किसी इंसान के तो नहीं रखते हैं सर यह देखिए ऐसा लगता है जैसे यहां पर कोई सामान रखा गया था मुझे तो लगता है एलियन वाली स्पेश्ची बुद्री थी यहां पर इस नहा ने यहां पर पिछली रात क्या देखा था यह जानना बहुत ज़रूरी है अगर है कौन वा आदमी जिसने यह सब किया है ज़र देखो आसपस देख पूटेक में वहां क्या है लगता कोई रहता है इसमें चलो चल के देखते हैं यहां पर जो कुछ भी हुआ होगा श्याद यहां से पता चल जह है अजए अजए यह घो एक्षवारी बालतो के एक्या उताओवारी लेंग errग देखते हैं आए यह यहां प्रूप रहां जाए लेखते हैं अडित अजए एप देखते हैं खानपूर 2015, जोदपूर 2014, यह दोसे ग्रहों के लोहों को देखा गया था इन जगहों पर, ऐसा दावा की है इसमें? लगता है यहाँ पर कोई किसी को ट्राक करने की कोशिश कर रहा है, और इन मशीनों से एलियन से संपर करने की कोशिश कोन है वो जो ऐसी सुनसान जगह पर एलियन्स के बारे में रिसर्च कर रहा है से, यह एलियन्स खाते क्या हूंगे? आदू मी तो नहीं खाते ना? यहाँ जो कोई भी रहता है उसे पता होगा कि काली हाँ पर क्या हुआ था आप लोग? आप लोग कौन? अब लोग CID से हैं आप को न? जी मैं मनोच की बीवी जिनका यह रिसर्च सेंटर है अचली कल उन्होंने कॉल नहीं किया राज से तो मैं उन्हें ढूंटे वे खुदी यहाँ चली आई सब जीक तो है ना? अभी कुछ कहा नहीं सकते हैं वैसे मनोच से आपकी बात आखरी बार कब हुई थी? तकरिबन कल रात आट बजे वो एक्चली मुझे हमीशा कॉल करके ही सोते हैं लेकिन कल वो बिना कॉल किये ही यह मनोच साइंटिस्ट है के? जी नहीं, वो एक मल्टिनैशनल रिसर्च कंपनी में जॉब करते हैं और वो अकसर यहाँ आते रहते हैं उन्हें एलियन से संपर्क करना और उन पे रिसर्च करने में काफी दिल्चस्पी है उनका मानना है कि जैसे हमारी एक दुनिया है, वैसे एलियन्स की भी एक दुनिया है अचा यह बच्चों के फोटोग्राफ लगे हैं, बच्चों का और एलियन का क्या संबना है? यह उनके बच्छपन की फोटोज हैं, मनोज और उनकी बहन, यह चौदा साल पहले उनकी बहन कोथुवाडी में से गायब हो गई थी, उनका मानना है कि एलियन्स ने ही उनकी बहन को किड्नाप किया है यहां पास में ही किसी का खून हुआ है, तो हमने सोचा शायद मनोज कुछ बता सकते हैं उसके बारे में कल वो कार से आये थे, मगर अभी उनकी कार भी नहीं दिख रही है, I hope सब ठीक हो अब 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 अने गाड़ी का नंबर और पूरे डिटेल्स जीए, हम लोग पता कर लेंगे, पंकच? सर, आये सर, सर, पता नहीं मीडिया को कैसे पता चल गया, यह न्यूज सारी न्यूज चैनल और सोचिन निल्टवरकिंग साइज पे देखे, अब इस बारे में कहना बोग पुछिए है, हो सकता है किवाले का अफवा, तब तक हमारे हाथ में ठोस सबूत और तथी नहीं लगते है, I can't comment Thank you, कुछ अजीब सी रोष्णी, कुछ अजीब सा स्वेशिप जयसा, आप इसे देव्यान भी कह सकते हो, या दिव्यशक्ति, यह जो भी था, इसकी खाबर हम आपको देते रहेंगे, तो बने रहे हमारे साथ यह एक्सपर्ट, यह आदमी, इसकी फोटो तो यहाँ, अंदर लगी है यह देखो, यह आदमी है, मतलब मनोजिसा आदमे को जानता है शहर्द इससे कुछ पता से ले ढई बाद़ को यह आदमी को जो बाद़ को यहाँ झाल झाल रिमा रिमा मैं आगया हूँ रिमा अरे भाई आखिर को लो तूम कहा हो तुम ने मुझे यही पर बुलाए तहला है रहा है देखो मैं आगया हूँ यही से सब चुलो वाता ना प्लीज प्लीज मुझे बताओ करना क्या है अले भाई कहा हो तुम कोई बंचाओ मुझे प्लीज म मुझे माट से कोई निगा रहा हूँ पछे पेसमिन आदा ने लाला.. तू मिन पासमिन आदा.. तू मा.. और कोई बर्चा हो.. प्रेमा मुझे पूरा यकीन है.. तू नहीं मर सकती.. नहीं मर सकती तू... ो मुझे पुरा यकीन थी.. तू मां अपर जिन्ता.. तू मगा देवा.. एकपर दनूमे चालूमे, तुम्हे! लेट, लेट, लेट! लेट! मेरे अवाज सुना यह आ थे रहे है तुम्हे! सुन्द़राओ मेरे अवाज! देखो तुम जोग चाहते हो! जैसे चाहते हो! मैं भू करने के लिए तयारू! बढ़ एसे जोड़ दो! जो जो चोड़ो, इसे वापस दे तो, सुन्ड़ा मेरी अबाच्ट! जी मेरा नाम रवी है, यह मेरी बेटी मली का है, यह मेरा दामाज संजे है, हम सब मिलकर ही इस इस इस्टिटूट टो जलाते हैं, देखें, इन तस्विरों को देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा, के एटी या एलियन्स के होने के बहुत से प्रमान मिले हैं दुनिया में, हमेशा एलियन्स के वजूद को छुपाई जाता है दुनिया से, अच्छा, पर क्यों? क्यों? क्यों चुपाया जाता है, वेसे ही आपका एलियन्स के वारे में जो रिसर्च है, वो क्या कहता है? वो मैं आपको विजूल के जहरे सम्झा हूँगा, वेटी यहरा प्रोजेक् रवीज एक बात बताईए, मनोज के साथ आपकी आखरी मुलागात कब हुई थी? मनोज से मैं कुछ दिन पहले ही मिला था हूँ, और मनोज मुझसे एलियन्स के बारे में जानना चाहता था, जब मैंने उससे इस बारे में पूछा कि वो क्यों जानना चाहता है, तो उसने बताया कि वो बच्छमन में अपनी बहन के साथ कहीं हॉलेडे पे गया था, और वह अचानक उसकी बेहन गायव हो गए और उसका मानना है कि उसकी बेहन के गायव होने के पीछे एलियन्स का हाथ है, और वो हर हाल में इस बात का पता लगाना चाहता है अलो? हाँ? अच्छा Sir, Manoj की काड़ी का पता चल गया Sir Manoj की गाड़ी का पता चल गया एरै Manoj की कार Sir जाड़ी में तो कोई भी नहीं है काप करो मनुझ का फोन ट्राइ करो दिखो शायद पता चल जाएगा अज़ मनुझ का फोन तो नहीं लेग रहा है कैसे ट्राइक करेंगे समझभी नहीं आरहे है मनुझ किससे बाग रहा है क्यों बाग रहा और अमरेपत मैने पर जगे का किया है कोट्चुआडी कोट्पवरी यह तो वही जग़ है जहांसे 14 साल पहले मनुझ की बेहन गायव हुई थी कोट्पवरी और यहला मनुझ की काबिन में गवा था मनोज वापस उसी जगह आया जहां से 14 सार पहले उसकी अपनी बहन गाया हुई थी पर सर यहां असपास तो कुछ भी नहीं दिख रहा है काम करते हैं उस घर में जाकर देखते हैं दिलाल तो यह घर है हमारे पास तुम शायद हमें और भी कुछ सुराग मिल सकता है वहाँ पर चलो देखते हैं चलो इस मनोज को किसे भी हालत में ढूंड़ना ही चाहिए निखिल, मयूल, तुम लोग बाहर से देखो अच्छी तरह से श्रया, तुम उपर जाओ तुमड़ो उसे चचिन, राइट में जो में यहाँ देखता हूं मनोज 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 प्लीज मनोज टो तुम गुक प्लीज मनोज मच़न इसलोय मनोज इस लड़की है इस लड़की का अब इन सबसे क्या लेने देना सचीनी कुछ ना कुछ तो कनेक्शन जरूर है वरना यहां इस वीडियो में क्योग समझ में या था यहां तद पहुंच जए मगर मनुल का कोई अधा पपा नहीं है यह जमीन निकल गई यह आस्मान खात रहा है अधार निकेप शरी देखें यहां पैसे लग रहा है अभी गट्टा खोथ के भरा गया है अच्छा तो भी खोड़ो इसे देखो इसके अंदर क्या है दीरे दीरे संबल के सुचीन संबल के सुचीन संबल के सुचीन संबल के सुचीन संबल के एक तम संबल के संबल के यह देखिए सर इलकुल प्यार चाहिए ना एक के बाद एक क्या क्या मिल रहे है सर वही तो समझ में नहीं आ रहा है यह है क्या किस चीज का कंकाल है सर एक अठा तो भी भी खोदा गया पर इतने जल्दी यह कंकाल आ कहा से लिए वो तुम पता लगाई लेंगे निखिल पहले से जल्दी से जल्दी फॉरंजिक लाब भीज दो वहीं से पता चल जाएगा है क्या यह अर्जुन की बारे में क्या पता चला बस अर्जुन की बॉड़ी बहुत ज्यादा हाई टेंपरिचर की वज़े से फल भर में जल्दी कमाल की बात लोग इसक में चांद तारे तोड़ कर लाने की बात करते यह बेचारा तो सूरज आत में लेकर कि चला है और पलबल में खतम है सर नेहा ने भी बिलकुल यही बताय था जो कुछ भी हुआ कुछ ही पलो में हो गए लेकिन किसी भी यूमेन बॉड़ी को जल के राक होने में इतना कम समय नहीं लगता और हैगानी की बात यह बास यह जो राक है इसमें किसी भी ऐसी चीज के कोई प्रेसेज नहीं मिले जिसे पता लगे कि किसी चीज से जलाया रहा जैसे कोई पेट्रोल डीजल वगड़े कुछ नहीं अहां पल भर में इसका जल जाना यह साबित करता है कि कम से कम एक हजार डिग्री टेंपरिचर पे जला हुआ तुछ सारूंख यह जंगल में ऐसी चीज होना तो ना मुम्किन है यार वह सिर्फ एक तरीके से पॉसिबल है अगर इसे आई पाउर्ड लेजर बीम से जलाया गया हूँ हाई पाउर्ड लेजर बीम सर यह क्या हुता है? यह लेजर बीम दरसल बृग्णिक अपने रिसरच में इस्तिमाल करते हैं खास्ता अपर wearyzist आइ लेजर बीम, आइ लेजर बीम, बता लगाना पड़ेगा ऐसी कोई मिशीन है क्या, निखिल सौंग, यह तुम्हारा काम है, सौंग, सानुके, इस कंकाल के बारे में क्या पता चला है? बस, इस कंकाल के बारे में एक बहुती चौकाने वाली बात होते से लिए, वो क्या? वो यह कि यह कंकाल ना तो किसी इंसान से मैच करता है, ना किसी जानवर से मैच करता है, तो पिर यह है क्या, कोई एलियन? दूसरी ग्रह से आया हुआ, मनुच. आर निकल, लेजर के बारे में क्या पता चला है? सर्व, मैंने सारे फिसिस्ट से बात की, लेकर मुझा कहना है कि हमारे देश में तने हाई पाउर का लेजर मशीन है ही नहीं, यहां तक कि किसी ने अव तक ऐसे कोई लेजर मशीन बनाई नहीं, जिससे की इतना ज्यादा ठंपरिचर पाइदा किया जा सके. फिर भी, ऐसा खतरनाक लेजर मशीन इस खुनी के पास, समझ में नहीं आता है, यह कैसे और कहा से आया इसके पास? वे बाकुस, लड़की का, पुटेज देखते है जरा, दिखाँ. वे बाकुस, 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 ब पैनल जेसे लगता है मुझे पॉप एंचिप सर ये तो बड़ा फेमस रेस्टूरंट है संजीव नगण पॉप एंचिप रेस्टूरंट संजीव नगण पिर जरुबर इस लड़की को उसी रेस्टूरंट की आंसपास छुपा के रखा है कैद करके रखा है सर ये है वो रेस्टूरंट पॉप एंचिप पॉप एंचिप वो देखो बोरा घर उस खिड़की में से ये पॉप एंचिप का बोर्ड हमें वीडियो में दिख रहा था वही है वो चलो चल कर देखते हैं लगता ये काफी सालों से बंद पड़ी है जेगे ये को हमें पारे तो मुझे मैं कारे देखी अगीम् स испजी आत् Premi लगते हत्स इंचिप इंचिप बंजस्वुर्ण लगुप प्राओ को हमेरा ये पारओक लिए पुआने कारे ये पुर्ण बर Gust evitar पर अजल mnie लगता अज़ कि रखकी निए मचो कि रॉगा थाष। कि खमच्स साथ ऑटा कि पघए थाख था थाट थाख थाट TA कि अपिक अउर्ड विदा में पा धूS कोई निा जा रआ थाख कॉई नमार है महर का कह था थे थाख तो थाटा का थो व वह मुझे बार देंगे है not that Canadian मार दियर मुझे मुझे Prof. कोई नितानो का यह निता दूर को यह नितानो कोई नहीं मारेगा कपराओं कुछ नियोका कौन यह कॉनो कर तूम मेंदू है सार का यह मनुछ की बहन तो निहीं Kilcom जिसे जोरेष सालों से वो तलाश कर दा हाँ, जो सकता है यह देखो, इसके सिर्फर भी महिसा ही निशाने, जिसाब तस्वीर में मनोज के बैट के सिर्फर था, जो चौदा साल से गायब है, और शायद उसी कारण मनोज एलियन्स के बारे में रिसर्च करने लगा है, बिटा, गबरौमत, तुमें कोई कुछ ने करेगा, हम लोगे हैं हम, का पुरा होगा, ख़आ पर हम मुझे माघ देंगे, वहीं नि नियुकल, तुम बहुत का प्राणी है, इसफेटल ले या जाते है, तुम्हें होट नहीं होगा तुम्हें बहुत डल लगर जा जाओ, आजओ, आजओ, जाओ तुम्हें मार लगरा झाओ, प्र्शेदय न को चुचिन युगा तुम को अन है बाई अरे मनोच तुम किनने दूनों से ऑफिस भी नहीं आये न्यूस में देखा तो पता चला कि तुम कहीं गायब हो गयों है क्या यह सब रंजीत रंजीत मुझे तुमारी मदद की सक्जरूत है मदद कैसी मदद देखो वो सब मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा बस अभी के ल ऐसे म मैं मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता अब चिर्शेथ कि अ командि से मैं तुमसे यह कह रहा हूं न उतनी शांची से तुम यह कशो खूग करो सबगा और तुम्हारे परिवार के लिए भी हमकी देर हूं अग मैं अपी बिले संपों करताम पापा आंगीत ऐसा क्या वो विट वपर कोई है रंजीत वपर कोई है रंजीत तुम्हारे पास आखरी मोगा है या तुम मेरी बात प्यार से मान लो फिर अपने परिवार को आकरी बार देख लो आकरी फैसना तुम्हारा है क्या ना में तुम्हारा पिटा क्या ना में तुम्हारा अउ री, रीमा, रीमा, मुझे स्पेस में ले जाया गया था, आकाश में, वहाँ मेरे आसपास बहुत बयानक जानवर जैसे लोग थे, मुझे वहाँ चेम्बर में बंद कर दिया गया था रीमा, तुम हमें एक बंद घर में मिली थी, तुम्हें कुछ याद है तुम वहाँ कैसे पाँची, रीमा, याद करो, चेम्बर में, आकाश में, मुझे नींद आ गई थी, और उसके बाद, मुझे कुछ नहीं पता क्या है, ये चक्कर क्या है, हाँ, सर इसके बर्ताव और बात करने के ढंग को देखकर ऐसा लगता है, कि शायद किसी ने इसे हेपनोटाइस किया है, ओ, तुम लोगों ने नोटिस की क्या ने, मगर, जैसे ये मुझे बंद करके किसने रखा होगा, एक बात पतानी, तुम ल क्यूर के रिंग्टोन बजीना, वो जो गाना है, उस गाने पे इस लड़की के रीमा के पैर्थी रखने लगे थे, टप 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 टप, लगता ही ये वो गाना जानती है, और ये कैसे हो सकता है, जबकि उसके कहने के मुताबिके बच्पन से, स्पेस में ही थी, कुछ न उस्तों गडबड़ है, लगता ही ये रीमा नाटक कर रही है मनुझ की बहन होने का, नाटक कर रही है, रीमा, कुछ याद आता है तुम्हें, किसने बंद करके रखा तुम्हें, रीमा, तुम्हारे आसपास जो लोग थे, तुम्हें उनकी कोई बाते सुनी, अच्छा ऐसा कुछ भी याद आता हो, जो अलग सा हो, कोई आवाज वोगेरा, हाँ, एक आदमी था, जिसकी आवाज बहुत भारी थी, वो वहाँ पर अक्सर आता था, कौन था वो आदमी, भारी आवाज वाला, क्या बाते करता था, वो किसके साथ बाते करता था, कैसी बाते करता था, कुछ याद है तुम्हें, हाँ, वो किसी ओफिस के बारे में बात करता था, ओफिस के बारे में, आफिस के बारे में काम करते हैं पता लगाते हैं मनुज किस आफिस में काम करता है तुम जाओ देखो मनुज अभी वी वक्त है रुक जाओ इसका परणाम अच्छा नहीं होगा रंजीत तुम चुपचा पास्वा टाइप करो हमारे बास वक्त कम है और तुम परिणाम की नहीं अपने परिवार की चिंदा करो यही है यही है यही है वो पॉक्स मेरी समझ में नहीं रहे है मनोज की तुम यह क्यों कर रहे हैं देखो यह टॉप सीक्रेट है अगर किनी गलत हातों में पढ़ गया तो सब कुछ तबाह हो जाएगा मनोज प्लीज मैं तुम से रिक्वेस्स कर रहा हूँ प्लीज अमत करो मैं यह सब अपनी बेहन को बचाने के लिए कर रहा हूँ जैसे तुम अप्री परिवार को बचाने के लिए कर रहा हूँ मैं उसे पा कर दुवारा नहीं कूँ सकता मुझे जलचसल जलची पोक्स वहां पहुचाना पड़ेगा हैं तो वह लोग दरती चौर कचले जाएंगे यहें कि तुम्हें सो मदाश ते रिप देन के रिए मैं तुम्हें तक्रीव देने के लिए mo. इसकीजी में? मनुप आफिसके में काम करते है? मनुप डर अभा। मनुप बाह। अरे रुक जाओ पॉल त लय है उसने अलिएं के जरीवे मेरे परिवार को जान से मानने की धंकि दे इसलिए पशरी सर्थ मुझे इसा करना पड़ा क्या था के ओस बॉक्स में हमारी बरसों के रिकर्च अगर सही आटों में जाये तो इनसान की भलाई होगी और अगर गलात हातों में पढ़ जाये तो इंसान की तबाही उसे रिसर्च का प्रोटोटाइप था उस बॉक्स में इमनुछ कहा होगा? कुछ बताया है उसने कहा जा रहा है? सर इस बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता, कुछ भी नहीं बताया उसने इसके पहले कुछ अनोर नहीं हो जाए उसे पकड़ना ही होगा उस ज़रूर उस रहीली जिसे दिखी वाले को उटक करेगा पर तो वो जंगल जाएगा जहां उसने अपना रिसर्च सेंटर बना रखा है देखो तुमने जैसा कहा था, जो कहा था, मैंने बिल्कुल वैसा ही किया अब तो, अब तो मेरी बेहन को छोड़ दो, प्लीज तुमने अपना काम बहुत अच्छे से किया वनोज, अब तो तुम्हें इसका इनाम मिलना ही चाहिए नए, देखो मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस मेरी बेहन दे दो, पस तो जाओ, मिलो अपनी बेहन से, यहां नहीnd, ऊपर नए, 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 देखो तुम ऐसा नहीं कर सकते मैं साथ तुम जैसे बिवकूफ के साथ मैं इससे दाना और कुछ नहीं कर सकता नहीं नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते ब्लोबोट रिमोट अपरेटेड इसको ऑपरेट करने वाला भी यहीं कहीं आसपास होगा देखो जरा अपर आपरेटेड तो मलिका प्रूफ है रवीजी के बेटी दमाद है, यह मेरी बेटी मलिका और यह मेरे दमाद संजेए वैसे तुझ जे से इंसान ही इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है तुन्हें यह साबित कर दिया अफटा-फट मुझे जने क्यों किया तुन्हे में और संचाने मिलकर एक फिल्म बनाई थी अंत्रिक्ष और एलियन्स पर अबसे बनाते बनाते वर्पका बज़ाइ इतना बढगे कि वो अबसे टोगी कोई में डिस्टिब्यूटर अमारे फिर्म करींदे को देयार नहीं था हमने मार्केट से इतना पैसा उधार लिया था इंट्रस्ट पे अब अब सब अपना पैस वापिस मांग रहे थे यहाद है कि उन लोगों ने जान से मांगने के दमखी भी थी थी तो यह सारा चकर पैसों के लिए था था हमारे पास कोई और आस्ता नहीं था हमने सोचा एलियन्स की कहानी पर यकिन करने के बाद लोगों में हमारी फिल्म की बहुत पब्लिसिटी हो जाएगी और हमारी फिल्म हाथो हाथ बिग जाएगी और हम कर से भी मुक्त हो जाएगे और इससे हम अगे और भी फिल्में बना पॉएंगे और इसमें ये मनोज रूसकी बेहन का क्या चक्कर था बारे में मेरे बारे में पता था को भावग करके उसे के बेहन के नाम पर आराम से बेवकूफ बना सकते थे और उसी के मदद से हमें तॉप सिक्रेट प्रोटोटाइप हासिल कर लें था और जिसके लिए हमारे पस विनेशे करिदार भी था रोबोट और सारी मशीन हमने फिल्म के लिए भार से ही मंगवाई थी हमने सोचा कि उसका इस्तमाल करके मनोच के जरिया हम अपना ब्लांड कामयाब कर सकते है अर अरजन उसको क्या मारा तुम लोगों है हम अरजन को मारना नहीं चाहते थे मारना नहीं चाहते थे इसलिए इतने बेरे में से जला के मार डाला उसे हाँ एक पिजिसिस्ट है इन्हों एक एक एचा अब हाई पावर लेजर डेवलब किया था जिसके बारे में लोगों को यकीन कराना जरूरी था और अरजुन इत्फाग से मारा था हम उसे जान बुच के नहीं मारा हैं नहीं मारा हैं एक तरफ हमारे साइंटेस्ट दिन रात मैनत करके इंसान को बचाने में जुटे वे और दूसरी तरफ तुम लोग अपने स्वार्थ के लिए इंसान और इंसानियत का नाश कर रहे हो शर्मानीजियत तुम दोनों को जो दिमाग समाज की भलाई लोगों के मनरोजन के लिए लगाना चाहिए था उसका इसे घिनोना कम में कर दिया तुम लोग ने और हां तुम लोग ये बात भूल गया है किसे फिल्मों में नहीं असलियत में भी अंत में जीत सच्चाई की होती है अब जेल जाओ और अपने गुनाहों की कहानी जरह आराम से लिखना लंबा समय काटने के लिए तुमारे पास इसके सिवा कोई और चारा नहीं है क्योंकि तुम लोग जेल तो जाओगे कभी वापस नहीं आओगे क्योंकि तुमारे पास नहीं है